जा रहे हैं, जिससे एक साथ तीन बड़े राज योग का निर्माण होगा। जी हां दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आज रात को दस बजकर पच्चीस मिनट पर कन्या राशि में मार्गी होने जा रहे हैं। और दोस्तों, शनि की मार्गी यानी कि सीधी चाल के साथ शीर्ष महापुरुष योग, धन राज योग और त्रिकोण राज योग का निर्माण होगा, जो कि इन छह राशियों के लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। जी हां दोस्तों, इन छह राशि वालों को अब भगवान शनिदेव महाराज की कृपा से अब मिलेंगी अपार खुशियां ही खुशियां। दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान शनिदेव महाराज अब बारह राशियों में से इन छह राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गए हैं, जिससे कि अब इन छह राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और इन छह राशि वालों के जीवन में अब अब शनि की चाल बदलने से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां। भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से इन छह राशि वालों का जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। पुराणों और शास्त्र में भगवान शनिदेव को महत्वपूर्ण दर्जा प्राप्त है। उन्हें संतुलन बनाए रखने और न्याय करने वाला देवता भी कहा जाता है। भगवान शनिदेव लोगों को उनके अच्छे या बुरे कर्मों के अनुसार ही फल देते हैं। शनि की शुभ स्थिति में हो तो व्यक्ति जीवन में बहुत आगे जाता है, उसे जीवन में किसी चीज की कोई कमी नहीं रहती है। वहीं शनि की अशुभ स्थिति व्यक्ति को बहुत कष्ट पहुंचाती है। भगवान शनिदेव जल्द ही अपनी चाल बदलने वाले हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि शनि अभी कन्या राशि में है और उल्टी चाल से चल रहे हैं। शनि पंद्रह जनवरी को वक्री से मार्गी अवस्था में आ चुके हैं, यानी पंद्रह जनवरी से एक बार फिर शनि सीधी चाल चलने लगे। मार्गी होकर शनि कुछ जातकों को बहुत परेशान करने वाले हैं। शनि की सीधी चाल से कुछ राशि के जातकों को नुकसान पहुंचने वाला है। भगवान शनिदेव अभी अपनी सो की राशि कन्या में है। ज्योतिष शास्त्र में शनि को प्रसन्न करने के लिए कई उपाय बताए गए हैं, लेकिन कुछ काम ऐसे भी होते हैं जिन्हें करने से भगवान शनिदेव नाराज होते हैं। भगवान शनिदेव की नाराजगी से बचने के लिए ऐसे काम नहीं करने चाहिए जो उन्हें पसंद ना हो। कभी भी गलती से किसी महिला का अपमान नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान शनिदेव नाराज होते हैं। विधवा या असहाय महिला के अपमान से भी शनि का प्रकोप होता है। न बुजुर्गों का अपमान न करें और ना ही इन लोगों को परेशान करें। असहाय लोगों के शोषण से भगवान शनिदेव नाराज होते हैं। धोखे से धन का लेन देन करने वालों, किसी का धन हड़पने वाले लोगों से भी शनिदेव महाराज नाराज रहते हैं। ऐसे लोगों को शनिदेव कभी माफ नहीं करते हैं। गलत तरीके से धन कमाने वालों को शनिदेव बहुत कष्ट देते हैं। गलत तरीके से धन कमाने वाले लोग शनिदेव के प्रकोप से जल्द कंगाल भी हो जाते हैं। पक्षियों बेजुबान को सताने वाले लोगों को शनिदेव कभी माफ नहीं करते हैं। इन लोगों को शनिदेव बहुत कष्ट पहुंचाते हैं। सफाई कर्मचारी और मजदूरों को सताने वाले लोगों को भी शनि का कहर झेलना ही पड़ता है।
ऐसे लोगों को शनि आर्थिक, मानसिक, शारीरिक रूप से कष्ट देते हैं। शनिवार के दिन गलती से भी तेल नहीं खरीदना चाहिए, इसे अशुभ माना जाता है। माना जाता है कि शनिवार के दिन तेल और लोहा खरीदना अशुभ माना गया है। ऐसा करने पर भगवान शनिदेव नाराज हो जाते हैं। दोस्तों, आपको हम बता दें कि वर्तमान में शनि अपनी स्वयं की राशि कन्या राशि में विराजमान है। शनि इस राशि में साल 2025 तक रहेंगे, फिर इसके बाद मीन राशि के यात्रा पर होंगे। बता दें कि भगवान शनि कन्या राशि में होने से राजयोग का निर्माण होगा। वहीं कन्या राशि में सीधी चाल से केंद्र त्रिकोण राजयोग भी शनिदेव बनाएंगे। वहीं शनि मार्गी के कारण 20 साल बाद धन राजयोग का भी निर्माण करेंगे, जिससे कि कुछ राशि वालों का नसीब बदल जाएगा और इन छह राशि वालों को बड़ा धन लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको उन्हीं कुछ भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं जिनके ऊपर भगवान शनिदेव की चाल बदलने के कारण इनका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी आप इस वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि यह वीडियो इन छह राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। जी हां दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले भगवान शनिदेव के सच्चे भक्त हमारे इस प्यारे से चैनल की इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव महाराज जरूर लिखें, इससे भगवान शनिदेव का आपको सीधा आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हिंदू धर्म में काफी सारे देवी देवताओं की मान्यता है। आपको बता दें कि इन देवी देवताओं में से एक नाम भगवान शनिदेव का भी आता है। भगवान शनिदेव सर्वोच्च न्यायाधीश हैं और भगवान शनिदेव अनुचित कार्य करने वालों को समय पर दंड भी देते हैं। शनिदेव सूर्यपुत्र है और कर्मफल के दाता माने जाते हैं। आपको बता दें कि मोक्ष को प्रदान करने वाले एकमात्र भगवान शनिदेव भी हैं। शनिदेव को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर घबराहट होती है, लेकिन सच बताएं तो यह है कि शनिदेव प्रकृति में संतुलन बनाकर रखते हैं और यह सभी प्राणियों के साथ उचित न्याय करते हैं। भगवान शनिदेव की कृपा जिस इंसान पर हो जाती है उस पर कोई भी परेशानी नहीं आती। जो लोग गलत काम करते हैं, पाप करते हैं, दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं, भगवान शनिदेव उन्हें दंड देते हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि अब भगवान शनिदेव की कृपा से बारह राशियों में से कुछ विशेष राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न होने वाले हैं। भगवान शनिदेव की कृपा और इन छह राशि वालों पर भगवान शनिदेव बहुत अधिक प्रसन्न हो गए हैं। अब इन छह राशि वालों के जीवन में किसी भी चीज की कोई भी कमी नहीं रहेगी।
आपको बता दें, भगवान shanidev अब इन छह राशि वालों पर अपनी अत्यधिक कृपा बरसाने वाले हैं। जी हां दोस्तों, जिसके प्रभाव से इन छह राशि वालों के जीवन में अब आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान shanidev की विशेष कृपा इन छह राशि वालों पर अब होने वाली है। इन छह राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटाने वाले हैं। इन छह राशि वालों को भगवान shanidev के आशीर्वाद से अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, जिससे कि इन छह राशि वालों का जीवन अब पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, जिन खुश नसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं, उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों पर भगवान shanidev की कृपा होने वाली है। उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि आती है वह है मकर राशि। जी हां दोस्तों, मकर राशि वालों को बता दें कि आकस्मिक धन की आपको प्राप्ति हो सकती है। परिवार के सभी लोगों और रिश्तेदारों के साथ आपके अच्छे संबंध अब बनेंगे। अविवाहित हों के लिए के प्रस्ताव आ सकते हैं। इस समय आप पार्टनरशिप का काम भी शुरू कर सकते हैं। वही कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको विजय मिल सकती है। दोस्तों, आपको बता दें कि shanidev के चाल परिवर्तन से बन रहे राजयोग से आपको आकस्मिक धन लाभ और रुके हुए काम आपके पूरे होंगे। बिजनेस और कोर्ट कचहरी के मामलों में भी आपको लाभ प्राप्त होगा। प्रमोशन और एग्रीमेंट मिलने के भी योग बन रहे हैं। रोजगार के प्रयास में आपको सफलता मिलेगी। पुराने रोगों से भी आपको इस दौरान मुक्ति मिल सकती है। आपको बता दें कि आपके ऊपर भगवान shanidev की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेंगी, जिससे कि अब आपको धन लाभ प्राप्त होने की भी संभावना है। आपको बता दें, इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरक्की मिलेगी। जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाहते हैं या पढ़ाई करना चाहते हैं तो उन्हें विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना उनके लिए बन रही है। साथ ही साथ इस इन छह राशि के लोगों के आय में वृद्धि होगी। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों को बताना चाहेंगे कि shanidev के चाल परिवर्तन से बन रहे केंद्र त्रिकोण राजयोग इस राशि के लोगों के लिए काफी लाभकारी सिद्ध होगा। धन लाभ के साथ पदोन्नति आपको मिल सकती है। लंबे समय से चली आ रही समस्या से भी आपको निजात मिल सकती है। है व्यापार में सफलता के साथ अधिक मुनाफा आपको मिल सकता है। परिवार के साथ अच्छा समय आपका बीतेगा। कार्य क्षेत्र में पदोन्नति के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। आप पैसों से संबंधित सभी समस्याएं भगवान shanidev दूर करेंगे। आकस्मिक धन लाभ के भी आपको योग बनते नजर आ रहे हैं। भगवान shanidev की विशेष कृपा इन छह राशि वालों के ऊपर अब बन रही हैं, जिससे कि अब आपके जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे कि अब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली भाग्यशाली राशि है वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बताना चाहेंगे कि shanidev के चाल परिवर्तन से बन रहे राजयोग कुंभ राशि लोगों को लाभप्रद सिद्ध हो सकता है। आपके चेहरे पर अब एक अलग ही तेज देखने को मिलेगा। आपके बड़े बड़े लोगों से संबंध बनेंगे, वही जो काम बहुत दिनों से आपके रुके हुए थे वो अब बनने लगेंगे। जीवन साथी की इस अवधि में तरक्की हो सकती है। वहीं इस समय आपको पार्टनरशिप के काम में अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है। दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान shanidev की कृपा से आप लोगों के लिए आने वाला समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है। जी हां दोस्तों, भगवान shanidev आपके ऊपर बेहद ही प्रसन्न है। आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। और आपको बता दें कि भगवान shanidev की कृपा से आपको अब सफलता के नए नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं। उन अवसरों को प्राप्त कर आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आपको बता दें कि जो भी काम आपके रुके हुए थे वे सब अब समय पर पूरे होने लगेंगे। आपको बता दें, जो भी कार्य आप शुरू करना चाहते हैं उन कार्यों में आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। जी हां, तो उस तो भगवान shanidev के आशीर्वाद से कुंभ राशि वालों के आय के साधनों में वृद्धि होगी। जी हां दोस्तों, भगवान shanidev के आशीर्वाद से आपको धन लाभ प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली भाग्यशाली राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को बताना चाहेंगे कि shanidev की मार्गी चाल से बन रहे राजयोग आपको आर्थिक और प्रॉपर्टी के मामलों में लाभकारी सिद्ध हो सकता है और इस दौरान वाहन और प्रॉपर्टी खरीदने के लिए अनुकूल समय बन रहा है। प्रॉपर्टी का लाभ आपको इस दौरान मिल सकता है। रियल एस्टेट, जमीन जायदाद से संबंधित काम करने वाले लोगों के लिए यह समय शानदार साबित हो सकता है। वहीं अगर आपको नौकरी की इच्छा है तो आपको नौकरी के अच्छे अच्छे ऑफर भी इस दौरान प्राप्त हो सकते हैं। जी हां दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है सिंह राशि। सिंह राशि वालों, आपको बता दें, इन छह राशि वालों आर्थिक रूप से आप लोग मजबूत होंगे और सामाजिक प्रतिष्ठा भी आपकी बढ़ेगी। आपको अपने जीवन के अलग अलग क्षेत्रों से अपार धन लाभ होगा। नौकरी के अवसर और व्यापारिक अवसर में कोई बड़ी डील आपको मिलने के योग्य है। इस समय shanidev की कृपा से आपका भाग्य में पूरा पूरा साथ मिलेगा। किसी भी संपत्ति में निवेश करने का यदि आप सोच रहे हैं तो यह समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। आपके घर परिवार में इस दौरान खुशनुमा माहौल रहेगा। साथ ही साथ आपके कारोबार में वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्र में सफलता आपको प्राप्त होगी। अचानक से धन लाभ प्राप्ति के आपके लिए संभावना बन रही है। साथ ही साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो यह योजना आपकी अवश्य ही सफल होगी। भगवान shanidev की विशेष कृपा इन छह राशि वालों के ऊपर बन रहे हैं।
और यह समय आपके पूर्णतः पक्ष में है। समय का आप भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें। दोस्तों, अगली भाग्यशाली राशि है तुला राशि। तुला राशि वालों को बताना चाहेंगे कि करियर में तरक्की आपको मिल सकती है, बैंकिंग निवेश में लाभ मिल सकता है। इसके साथ ही वैवाहिक जीवन में भी सफलता के संकेत है। कार्यस्थल में आपके काम में कार्यस्थल में उच्च अधिकारी कोई बड़ी जिम्मेदारी आपको सौंप सकते हैं। भाग्य का पूरा पूरा आपको साथ मिल सकता है। दोस्तों, आप बता दें कि भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आपको बहुत जल्द कोई शुभ संदेश मिलने के योग्य बन रहे हैं। जी हां दोस्तों, आपके द्वारा की गई मेहनत का अब आपको पूरा पूरा फायदा प्राप्त होगा। आपको बता दें, भगवान शनिदेव की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति पहले से भी ज्यादा बेहतर होगी। आपके सभी कामों में आपको सफलता मिलेगी। दोस्तों के साथ मेलजोल बढ़ेगा। साथ ही साथ इस राशि के लोगों को अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताओं की अब प्राप्ति होने वाली है। जी हां दोस्तों, आपका परिवार और जीवन साथी का पूरा पूरा सहयोग प्राप्त होगा। आपकी मधुर वाणी की वजह से आपके सभी रुके हुए कार्य पूरी तरह सफल होंगे। भगवान शनिदेव महाराज जी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। तो दोस्तों, यह थी वो खुशनसीब भाग्यशाली राशियां जिस पर भगवान शनिदेव महाराज की कृपा दृष्टि हो रही है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है।